रेल एवं मेट्रो रेल से संबंधित किसी भी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए Railway Life एलपी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में Share करना मत भूलिए।
हेलो दोस्त, railway group D PT result 2019 और सबको चौंका दिया RRC KOLKATA ने। तो शुरू से ही हमने जब रिजल्ट आया था तब से फॉलो कर रहे हैं और वीडियो नंबर ये चार या पाँच है RRC Kolkata group D PET के रिजल्ट के सामने। तो यहाँ कट ऑफ और Qualified Candidate के एक्चुअल के बारे में बात करेंगे। अब कुछ नहीं कहना है हमें, सभी जाएंगे document verification में। तो कटअप की बात क्या करना है, कटअप की बात डायरेक्ट आप मान लीजिए जो आपका कटअप पीटी का था ये आपके सीबीटी टू, सीबीटी के बाद सीबीटी एग्जाम आपका हुआ था, टू नहीं ओनली सीबीटी, उसके बाद जो कटअप था वही रहेगा लगभग लगभग 99.9%। कुछ Candidate को छोड़ दीजिएगा, कभी अपवाद होता है क्योंकि कोई पोस्ट सिलेक्शन कम किया है, कुछ नहीं किया है। तो Qualified Candidate के लिए यहाँ पे है सुनहरा मौका कि आपको एक जॉब इंतज़ार कर रहा है RRC KOLKATA में। तो कुछ लोगों ने बोला था कि पीटी रिजल्ट सबको चौंकाया, ऑल को डाटा इन पब्लिक, जितने भी डाटा है RRC KOLKATA ने पब्लिक में डाल दिया। तो यहाँ पे स्कैम कहने वाली बात रही नहीं। तो जो लोग कहते हैं उनको अब सोचना चाहिए कि जितनी Candidate ज़रूरत है उतना ही पास हुए हैं और उससे भी कम हुए हैं। डायरेक्ट वैकेंसी में 1.2 की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, केवल वन टाइम का। तो चलिए डाटा को एनालिसिस में चलते हैं। तो डाटा एनालिसिस ये रहा कि पीटी हुआ था आपका eastern railway sport complex Kolkata में, डेट आपका रहा है 28 तारीख से 4 तारीख तक। लेकिन अभी एब्सेंट वाले Candidate को हो सकता है बुलाया जाए जिसका वेबसाइट पे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो अभी तक टोटल एब्सेंट कैंडिडेटों की संख्या मैं बता दूं तो 2032 बन रहा है इनके रिजल्ट के अनुसार से। कुछ डाटा इसमें वेरिएशन एक आध इधर उधर किया हुआ है क्योंकि कोई कॉपी नहीं करे। बहुत लोग कॉपी करने के लिए आजकल तैयार रहते हैं, उसके लिए थोड़ी सी सुरक्षा दिया हुआ है कुछ ही डाटा में कि अगर कोई कॉपी करेगा तो डायरेक्ट पता चलेगा कि कहाँ से क्या डाटा हो रही है। तो चलिए यहाँ पे हम बात करेंगे 28, 29, 30, 31, 1, 2, 3, 4, एक एक डेट में क्वालिफाई, नॉट क्वालिफाई और total Candidate भाग लिए हैं उसकी बात करेंगे। इसमें एब्सेंट शामिल नहीं है, ध्यान दीजिएगा, एब्सेंट को छोड़कर है, एब्सेंट अलग से हमने काउंट कर लिया total Candidate से। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो सबसे पहले 28 तारीख को तीन सौ बानवे Candidate नॉट क्वालिफाई हुए थे, उनचास क्वालिफाई हुए थे और 441 total Candidate ने पीईटी में भाग लिया था। यहाँ पे फीमेल प्लस मेल दोनों Candidate का इंक्लूजन है, कोई अलग-अलग नहीं दिया हुआ है। 4 तारीख वाले और 28 तारीख वाले में फीमेल Candidate का ज़्यादा था इसलिए, लेकिन रिजल्ट दोनों का कॉमन करके दिया हुआ है।
उसके बाद 29 तारीख की बात करेंगे तो 29 तारीख आपका चार सौ तिरासी नॉट क्वालिफाई, दो सौ तिरानवे क्वालिफाई और seven seven six candidate total PT में भाग लिए। 30 तारीख को बात करेंगे 30 मार्च 2019 का, तो चार सौ इक्यावन कैंडिडेट नॉट क्वालिफाई, तीन सौ बारह क्वालिफाई और सेवन सिक्स थ्री नॉट आपका टोटल कैंडिडेट के रूप में। इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस की बात करेंगे तो चार सौ उन्नीस नॉट क्वालिफाई, तीन सौ तिहत्तर क्वालिफाई, आठ सौ दो not qualify total candidate थे। उसी तरह एक तारीख को एक अप्रैल 2019 को तीन सौ छियासी कैंडिडेट नॉट क्वालिफाई और तीन सौ नवासी कैंडिडेट क्वालिफाई है, सात सौ पचहत्तर भाग लिए। उसी तरह दो तारीख को आप देख लें तो थ्री फाइव नाइन और फोर जीरो टू क्वालिफाई, यानी नॉट क्वालिफाई से क्वालिफाई यहाँ ज़्यादा और यहाँ ज़्यादा, बाकी दिन सारा दिन कम। तो तीन सात सौ इकसठ, सात सौ तिरपन अगले दिन है तीन चार अठारह को, जिसमें तीन सौ नवासी कैंडिडेट नॉट क्वालिफाई है और तीन सौ चौंसठ कैंडिडेट क्वालिफाई है। तीन सौ तिरपन तो टोटल आपने देख ही लिया। और चार तारीख का दो बैचों में जो रिजल्ट आया है उसमें देखें तो तीन सौ पंचानवे कैंडिडेट नॉट क्वालिफाई और तीन सौ बासठ क्वालिफाई और सात सौ सत्तावन कैंडिडेटों ने भाग लिया। अब इस तरह से देखेंगे तो टोटल पीटी में भाग लेने वाले कैंडिडेटों की संख्या बन रही है पाँच हज़ार इकहत्तर। बुलाया गया था पीटी के लिए 7103 कैंडिडेट को, यानी एब्सेंट की संख्या आप देख लें तो यहाँ पे मिल जाएगा 2032 कैंडिडेट लगभग एब्सेंट रहे हैं, दो चार डाटा इधर उधर जरूर है। तो उसके बाद बात करेंगे हम यहाँ पे तो नॉट क्वालिफाई हो गए बत्तीस सौ चौरासी, क्वालिफाई हो गए इक्कीस सौ बिरासी और टोटल पोस्ट की संख्या अगर मान ले तो यहाँ पे दिया हुआ है न्यू वैकेंसी ओल्ड वैकेंसी दोनों मिला के, तो यहाँ पे देखेंगे तेईस सौ सड़सठ। तो अब किसी को कहने के लिए संकोच है कि document verification में किसी को नहीं बुलाया जाएगा, तो सबको बुलाया जाएगा, बशर्ते एक कंडीशन है, एक सर्विसमैन वाला वो भी देख लेते हैं। कंडीशन ये है कि सीसीए जो रेलवे से अप्रेंटिस होता है, उसके बाद एक सर्विसमैन और पीडब्ल्यूडी के कैंडिडेटों की संख्या चार सौ तिहत्तर, चार सौ तिहत्तर और दस, यानी कुल मिला के नौ सौ छप्पन वैकेंसी रिजर्व है इनके लिए। लेकिन यहाँ पे सीसीए की वैकेंसी के कोई टेंशन नहीं लेना है। सीसीए में अगर सीसीए का कैंडिडेट क्वालिफाई करेगा तो ठीक है, नहीं तो इस वैकेंसी को नॉर्मल कम्युनिटी से भरा जाएगा। लेकिन एक सर्विसमैन और पीडब्ल्यूडी की वैकेंसी ये है, ये पूरी तरह से सेपरेट है, केवल एक सर्विसमैन और पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट ही इसमें जा सकते हैं। तो यहाँ पे पीडब्ल्यूबीडी की वैकेंसी दस है मात्र, बहुत ज़्यादा नहीं है। चार सौ तिहत्तर को अगर हटा भी दें, अगर टोटल की हम कैलकुलेशन कर लें तो ये टोटल अगर इसे जोड़ दीजिएगा तो नौ सौ छप्पन अगर माइनस कर देते हैं तब भी चौदह सौ इक्यासी वैकेंसी है, चौदह सौ, चौदह सौ ग्यारह और चौदह सौ ग्यारह का वन पॉइंट टू गुना Candidate को बुलाना चाहेंगे तो ये आएगा सोलह सौ चौरानवे, केवल फर्स्ट लिस्ट में, सेकंड की बात नहीं हो रही है अभी, केवल फर्स्ट document verification लिस्ट में। और इसमें से अप्रेंटिस वाला और एक सर्विसमैन का भी घटा देंगे तो ये सोलह सौ चौरानवे से ज़्यादा Candidate नहीं बन रहे हैं। इसमें भी जो आपकी डायरेक्ट Candidate हैं, या तो आपको ये पाँच हज़ार यहाँ से देख ले, इक्कीस सौ बयासी का अगर बुलाया जाए वन पॉइंट टू गुना, तभी अट्ठाईस सौ इकतालीस Candidate को बुलाना था, लेकिन पास यहाँ तेईस सौ सतासी का वन पॉइंट, सॉरी ये नहीं, यहाँ से यहाँ से एक मिस्टेक है, तो यहाँ पे तेईस सौ सड़सठ के गए वन पॉइंट टू गुना अगर बुलाया जाए तो अट्ठाईस सौ इकतालीस Candidate को बुलाना था, लेकिन पास हुए हैं इक्कीस सौ बयासी। तो कहें स्कैम हुआ है RRC KOLKATA में, क्योंकि रेलवे को जितनी Candidate चाहिए उतनी नहीं मिली है। तो आप सोचिए, आप नॉलेज है, आप स्टडी करते हैं, आप पढ़ाई करते हैं, फाइनल रिजल्ट आते आते अभी देखिए हो सकता है वेटिंग लिस्ट का इंतज़ार कीजिए, तो वेटिंग लिस्ट ज़रूर आएगी अगर रेलवे ने चाहा, क्योंकि इनके पास Candidate की संख्या नहीं मिली जितना इनको चाहिए document verification में। अभी भी यहाँ document verification के बाद मेडिकल में कुछ छटेंगे, किसी का डॉक्यूमेंट पूरा नहीं होगा वहाँ से छटेंगे, किसी के पोस्ट प्रीफरेंस गलत हुई है उसमें छटेंगे। अभी यूआर के Candidate अगर ज़्यादा क्वालिफाई कर गए किसमें, पीटी में, तो यहाँ से छटेंगे, ओबीसी के ज़्यादा क्वालिफाई कर गए तो यहाँ से छटेंगे, एससी ज़्यादा छट गए तो यहाँ से छटेंगे, और एसटी की ज़्यादा Candidate क्वालिफाई कर गए तो वो छटेंगे। केवल खाली रहेगी तो एक सर्विसमैन और पीडब्ल्यूडी, यानी पीडब्ल्यूडी Candidate हो भी जाए तो पोस्ट खाली रहेगी तो केवल एक सर्विसमैन की। तो उस कंडीशन में देखिए कि अभी भी बहुत बड़ा गैप है RRC KOLKATA में कि जिनको इनको अट्ठाईस सौ इकतालीस Candidate बुलाने के लिए डायरेक्ट आप देख लें तो यहाँ से करीब करीब छः सौ अस्सी पचासी Candidate अभी और चाहिए, और ये किससे पूरा होगा, वेटिंग से। और हो सकता है कि आप आज पाँच तारीख है, पाँच चार दो हज़ार उन्नीस को जो Candidate एब्सेंट हो गए उनका रिजल्ट अभी शाम तक आएगा, तो इसलिए अभी हम वेट करते हैं। और कटअप की बात कर लेते हैं तो कटअप आपका डायरेक्ट कौन सी है कटअप, आपका पीटी का जो कटअप है उसी की बात करेंगे, इसमें ज़्यादा हमें डिफरेंस करने की ज़रूरत नहीं है। और कटअप का डाटा मैं एक बार मेरे पास है, मैं एक बार दिखा देता हूँ, बता देता हूँ आपको कि क्या था कटअप का डाटा। उससे आपको क्या होगा, सारी चीज़ें डाटा का आपका एग्जैक्ट आपको नॉलेज हो जाएगा। तो कोलकाता का कटअप गया था इस बार, जो आपका एक्चुअल कटअप गया है तो 80 गया है यूआर का, अस्सी पॉइंट सत्तावन यूआर का, जो किसी भी आरआरसी का सबसे ज़्यादा था। तो ये कटअप यही रहेगा। अब दूसरा वेटिंग लिस्ट आएगा तो ये कटअप 80 से बढ़ के घट के हो सकता है अठहत्तर हो, उनासी हो, जो भी हो सकता है, ये कम होगा दूसरे वेटिंग लिस्ट में। उसके बाद ओबीसी की कटअप की बात इकहत्तर पॉइंट सतहत्तर गया था ओबीसी का, उसके बाद अगर बात करेंगे इकहत्तर पॉइंट छियासठ गया है एससी का और एसटी का गया है पचपन पॉइंट छिहत्तर। तो यहाँ इस वैकेंसी में एक ही चीज़ हो रही है कि एक कंडीशन हुआ जो लोगों को सोचने के मजबूर कर दिया। कौन सा? Candidate have good preparation for exam, not as good in PET examination, यानी फिजिकल कंडीशन ख़राब थी, आप तैयारी में नहीं थे, आप अच्छे पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन आपने पीटी में नहीं गए और इसी को बदल के लोगों ने बोल दिया कि स्कैम है। तो स्कैम इतना आसान कहना नहीं होता है, आप पब्लिक डोमेन में हैं तो सबको मिला के चलना बहुत ज़रूरी है। टेक्निकल अगर कोई गलती है तो उस पर ऑब्जेक्शन उठाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर कोई गलती नहीं है तो डायरेक्ट पूरे शब्द को बदनाम करना बहुत गलत है। तो चलिए वेट करते हैं कब आता है वेटिंग लिस्ट। इसी सूचना के साथ आपके साथ हम तैयार रहेंगे कि वेटिंग लिस्ट सेकंड जो आएगी या फर्स्ट आएगी, वेटिंग लिस्ट फर्स्ट आएगी और document verification सेकंड का आएगा, उसके लिए इंतज़ार करते हैं। Thank you, धन्यवाद।